मुझे फरनगर के पुरुकाजी कच्बे में बारिस की वजह से मकान की कच्ची छत भर भराकर गिर गई जिसके नीचे दबने से महला की मोथ हो गई लेकिन मरते मरते ही ये महला अपने पास साल के नन्ने से बेटे को नई जिन्दगी दे गई हादसे के बाद सरकारी अमला इस गरीब की चोकट पर पहुंचा और अब मुआवजा दिलाए जाने की बात कर रहा है दरसल पुरकाजी के महला तारिक मुस्तफा निवासी पशुवया परी दिलशाद कुरेसी अपनी 36 साल की बीवी सितारा दो बेटियों सानिया एवं सलिना और पांस सल के बेटे समद के साथ घर के अंदर सोया हुआ था पूरी रात बारिज की वजह से इसी बीच मंगलवार सुबह मकान की कच्ची छत भर भरा कर सोते परिवार पर कहर बनकर तूट कर गिर गई जिसके मलवे के नीचे पूरा परिवार दब गया शोर सराबा सुनकर मोहले के लोगों ने सभी को बामुश्किल बाहर निकाला बताया जाता है कि जिस वक्त सितारों को बाहर निकाला गया उस वक्त वो अपने पांस साल के बेटे सनद को बाहों में जकड़े हुई थी सिरगाडर लगने की वज़े से फूट कर लहुलुआन हो चुका था ऐसा लग रहा था कि मानो वो समद की ढाल बनी हुई हो लहुलुआन सितारों को ततकाल अस्पताल ले जाया गया जहां चिकित्सकों ने उसे मर्त गोशित कर दिया महिला की मोच से पूरे इलाके में सननाटा पसरा हुआ है जबकि परिवार का रो रोकर बुरा हाल है साजापूर के बाद मुझे फ्रनगर में हुई इस महिला की मोच से एक बाद तो तैं हो गई है कि सरकार चाहे लाक दावे कर ले लेकिन प्रधान मंतरी आवाश योजना क की जमीनी हकिकत बिलकुल अलग है पात्रों को आवास मोहिया नहीं हो पा रहा है जबकि अपात्रों लोग घुस खोरी के बल पर आश्याने पा रहे हैं एमबुलस बुलाए और एमबुलस बुलाएं होना हॉस्पिटल मा ले गए माजी मा जाने के बाद कहते हैं कि बाई इनकी दो डेट होगी नहीं है और मुछ के चिच्च रादे वागी यहां चषदगिरी बहुत बाइज आए अर चथदगिर्ने वजब सोर साब हौई हम आ प्रचे दे उनका पती था उनने बाहने काली वारने काले करा फिर माईला को निकाली है अंबुले है फिर लेगे मत होगी तया तो जब इस ट्रेम ने रुक कातारा नम कुद दे तो इदब है भी ता सारबच्ची पिट पदिल साधी दम फेर आमने पालो ता मट्य अटाई स झालो पी दोगर कुद को भी तो बाहलो एब टा सकतरा वे उसकारा नम कुद दद काली है Yesterday